देश की राजधानी दिल्ली में कोरोना संकट कुछ हद तक कम होने की वजह से अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो गई है। दिल्ली में सोमवार से कई क्षेत्रों में छूट मिल रही है। बाजार, मेट्रो जैसी ज़रूरी चीज़ें खुलने लगी। हालाँकि अभी कोरोना का संकट टला नहीं है। ऐसे में अनलॉक में कुछ ही छूट दी गई है। अभी भी कई ऐसी चीज़ें या क्षेत्र हैं जहाँ पर पाबंदियाँ लगी हैं। दिल्ली सरकार का कहना है कि आने वाले दिनों में परिस्थितियों के हिसाब से छूट को बढ़ाया जा सकता है। अनलॉक प्रक्रिया के बीच दिल्ली में mall, gym, swimming pool, cinema hall, entertainment park बंद हैं। इसके साथ ही रेस्तरां में बैठकर खाने पर पाबंदी, सिर्फ होम डिलीवरी की इजाज़त है। साप्ताहिक बाजारें बंद और इवन के हिसाब से ही दुकानें खुलेंगे। एंटरटेनमेंट फील्ड से जुड़ी कई अन्य दुकान या जगह भी बंद रहेंगे। स्कूल, कॉलेज, कोचिंग सेंटर्स भी बंद हैं। बेवजह बाहर घूमने फिरने पर भी रोक है। पार्क, गार्डन बंद, यहाँ घूमने पर रोक। कंटेनमेंट जोन में किसी तरह की छूट नहीं, यानी जहाँ केस ज़्यादा है वहाँ लॉकडाउन लगा है। सैलून, ब्यूटी पार्लर भी बंद हैं। शराब की दुकानें भी ऑड इवन के हिसाब से खुलेंगी, लेकिन वहाँ पर बैठकर पीने पर पाबंदी है, सिर्फ ले जा सकेंगे। गौरतलब है कि दिल्ली में बीते 400 से कम नए केस सामने आए, वहीं अब एक्टिव केस की तादाद भी 5000 के आसपास पहुँच गई। ऐसे में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने अनलॉक की प्रक्रिया शुरू कर दी। धीरे धीरे पाबंदियों को हटाया जाएगा। हालाँकि मुख्यमंत्री ने चेताया कि अभी नियमों का पालन करें, मास्क पहने, अगर केस बढ़े तो फिर पाबंदी लगाई जा सकती है।